तो इन तीनों कैंडल को एक मॉर्निंग स्टार candlestick pattern कहा जाता है, जो एक बुलिश सिग्नल दे रहा है। लेकिन इस मेथड से आपने इसका नाम जाने बिना ही प्राइस क्या कह रहा है इसका इंटरप्रिटेशन निकाल लिया था। अभी ये दोनों कैंडल मिलके कौन सा पैटर्न बन रहा है मुझे नहीं पता और इसको याद करने की ज़रूरत भी नहीं है। आप कैंडलस्टिक के प्राइस को देख के बायर्स और सेलर्स के बिहेवियर को स्टडी करना जब सीख जाओगे तो कोई भी कैंडल पैटर्न को याद करने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। कैसे आइडेंटिफाई करोगे और उस सिचुएशन पे, उस पैटर्न पे ट्रेड करें या ना करें, ये डिसीजन भी ले पाओगे।